नमस्कार दोस्तों दोस्तों आयुर्वेद का शाब्दिक अर्थ होता है जीवन का विज्ञान और ये स्वास्थ्य की एक ऐसी समग्र प्रणाली है जिसका प्राचीन काल से पालन किया जा रहा है। आयुर्वेद के अनुसार केवल बीमारियों या रोगों से मुक्ति ही स्वास्थ्य नहीं है, बल्कि ये शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक संतुलन की स्थिति है। दोस्तों, आयुर्वेद के प्राचीन ऋषि आचार्य सुश्रुत ने स्वस्थ व्यक्ति को परिभाषित किया है और उनके अनुसार ऐसा व्यक्ति जिसमें दोष, अग्नि, धातु, मल और क्रिया संतुलित है और जो एक संतुलित मन और आत्मा के साथ खुश है, वही व्यक्ति स्वस्थ है। दोस्तों, दोष का मतलब होता है देह द्रव जो कि शरीर को बनाते हैं। अग्नि का मतलब है पाचन और चयापचय की प्रक्रिया। धातु का मतलब है शरीर के ऊतक यानी कि टिश्यूज। मल का मतलब है मल मूत्र और क्रिया का मतलब है शारीरिक कार्य। ये सारी चीज़ें संतुलित है और जो एक संतुलित मन और आत्मा के साथ खुश है वही स्वस्थ व्यक्ति है। आयुर्वेद इस विश्वास को मानता है कि उपचार का मार्ग शरीर और दिमाग में संतुलन स्थापित करता है और इस प्रकार आयुर्वेदिक उपचार में बीमारियों को रोकने के लिए व्यक्ति की जीवन शैली और खान पान की आदतों को बदलने पर ध्यान केंद्रित किया जाता है। साथ ही साथ दोषों में संतुलन बहाल करने के लिए शमन चिकित्सा यानी कि शांति या दर्दनाशक उपचार और शोधन चिकित्सा यानी कि शुद्धि उपचार भी की जाती है। और हमें उम्मीद है कि आयुर्वेदिक चिकित्सा या आयुर्वेदिक इलाज के संबंध में आपके मन में उठने वाले कई सवालों के जवाब इस video में प्राप्त होंगे। इस video में आपको बताया गया है कि आयुर्वेद क्या है, आयुर्वेद के नियम क्या हैं, ayurveda ilaj ke fayde क्या है और ayurveda upchar ke prakar के बारे में इस video में आपको बताया गया है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो हम यही जानेंगे कि आयुर्वेद क्या है। तो दोस्तों, आयुर्वेद को चिकित्सा की सबसे प्राचीन और प्रमाणित उपचार प्रणाली माना जाता है, जो आज के समय में भी उतनी ही प्रासंगिक है। स्वस्थ या रोगग्रस्त व्यक्तियों के लिए आयुर्वेद का जो समग्र दृष्टिकोण है उसकी किसी भी अन्य चिकित्सा विज्ञान से तुलना नहीं की जा सकती है। व्यक्ति को रोग से बचाना और स्वस्थ बनाए रखना आयुर्वेद का मुख्य उद्देश्य रहा है। भगवान धन्वंतरी को आयुर्वेद का दैवीय प्रचारक माना जाता है। हिंदू धार्मिक मान्यताओं में उन्हें स्वास्थ्य और धन प्रदान करने वाले देवता का दर्जा प्रदान किया गया है। आयुर्वेद इस तथ्य को समझता है कि प्रत्येक व्यक्ति अलग है और परिणाम स्वरूप प्रत्येक व्यक्ति का उत्तम स्वास्थ्य की ओर जाने का मार्ग भी अलग होता है। आयुर्वेद व्यक्ति के शरीर, मन और आत्मा को एक संपूर्ण इकाई के रूप में मानता है और इस आधार पर काम करता है कि मन और शरीर एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। शरीर और मन एक साथ मिलकर बीमारी को दूर कर सकते हैं। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि आयुर्वेद के नियम क्या हैं। तो दोस्तों, आयुर्वेद का सिद्धांत है कि लोग एक विशिष्ट अवस्था के साथ पैदा होते हैं जिसे कि प्रकृति कहा जाता है। गर्भाधान के समय स्थापित प्रकृति को भौतिक और मनोवैज्ञानिक विशेषताओं के एक अनोखे संयोजन के रूप में देखा जाता है जो प्रत्येक व्यक्ति के कार्य करने के तरीके को प्रभावित करता है। जीवन भर व्यक्ति की अंतर्निहित प्रकृति समान रहती है। हालांकि व्यक्ति की प्रकृति दिन और रात, मौसमी बदलाव, आहार, जीवन शैली तथा विभिन्न आंतरिक, बाहरी और पर्यावरणीय कारकों से प्रभावित होती रहती है।
आयुर्वेद बीमारी से बचाव पर बहुत जोर देता है और इसके लिए दैनिक और मौसमी आधार पर उचित आहार नियम के माध्यम से स्वास्थ्य बनाए रखने की सलाह देता है, जिससे कि व्यक्ति की प्रकृति में संतुलन बना रहता है। आयुर्वेद कहता है कि तीन गुण होते हैं जिनसे व्यक्ति की प्रकृति की विशेषताएं निर्धारित होती है और इन तीन गुणों को दोष कहा जाता है और इन दोषों को वात, पित्त और कफ के नाम से जाना जाता है। तीन गुणों के व्यक्ति के शारीरिक कार्यों पर विशेष प्रभाव होते हैं। आयुर्वेदिक चिकित्सा के विद्वानों का मानना है कि प्रत्येक व्यक्ति में तीन दोषों का एक नपातुला संतुलन है और व्यक्तिगत दोष लगातार परिवर्तित होते रहते हैं और ये व्यक्ति के भोजन, व्यायाम और अन्य कारकों से प्रभावित होते हैं। विद्वानों का ये भी मानना है कि किसी दोष के असंतुलन से उस दोष से संबंधित लक्षण उत्पन्न होते हैं और ये लक्षण किसी अन्य दोष के असंतुलन से पैदा होने वाले लक्षणों से अलग होते हैं। कई कारक जैसे कि खराब भोजन, बहुत कम या बहुत अधिक शारीरिक या मानसिक तनाव, केमिकल्स या रोगाणु वगैरह दोषों में असंतुलन का कारण बन सकते हैं। दोषों में संतुलन की तरह ही सात धातु या सप्त धातु में एक संतुलित स्थिति व्यक्ति के स्वास्थ्य का निर्धारण करने के लिए महत्वपूर्ण पैरामीटर है और ये धातु शरीर की टिश्यू प्रणाली है और सात धातु में से प्रत्येक का परस्पर संबंध होता है और इनको रस धातु, रक्त धातु, मांस धातु, मेद धातु, अस्थि धातु, मज्जा धातु और शुक्र धातु के नाम से जाना जाता है। रस धातु जो है ये प्लाज्मा और लसी का तरल पदार्थ, स्तन ग्रंथियों और इनके तरल पदार्थ तथा मासिक धर्म प्रवाह से बना है। रक्त धातु लाल रक्त कोशिकाओं, रक्त वाहिकाओं और मांसपेशियों के टेंडन से बना है। मांस धातु मांसपेशियों और त्वचा से बना है। मेद धातु वसा, संयोजी टिश्यूज और त्वचा के नीचे के वसायुक्त टिश्यूज से बना है। अस्थि धातु हड्डियों और दांतों से बना है। मज्जा धातु तंत्रिका टिश्यूज और अस्थि मज्जा से बना है और शुक्र धातु प्रजनन द्रव्यों से बना है। दोस्तों, प्रत्येक धातु को पोषण आहार रस यानी कि पोषक तत्वों से मिलता है जो फिर अगले धातु को दिया जाता है। प्रत्येक धातु शरीर से विशिष्ट अपशिष्ट उत्पादों जैसे कि खराब सांस, आंसू, श्लेष्म और पाचन पित्त को बाहर निकालता है। धातु अग्नि यानी कि चयापचय ऊर्जा में धातु अपने कार्य का फैसला करते हैं। दोस्तों, सभी धातु तीन में से किसी एक दोष द्वारा नियंत्रित होते हैं। उदाहरण के लिए कफ दोष रस, मांस, मेद और शुक्र धातुओं को नियंत्रित करता है। पित्त दोष मज्जा और रक्त धातुओं को नियंत्रित करता है और वात दोष अस्थि धातु को नियंत्रित करता है। ओजस सभी धातुओं का अंतिम सार है और हमारी प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया का आधार है और ये शरीर के हर हिस्सों में व्याप्त है। ओजस कम होने के कारण चिंता, भय, खुशी में कमी, खराब रंगत, संवेदी अंग में दर्द, दुर्बलता, प्रतिरक्षा प्रणाली संबंधी विकार जैसे लक्षण होते हैं। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि ayurvedic upchar ke fayde क्या हैं। तो दोस्तों, वैसे तो आयुर्वेद का सबसे बड़ा लाभ यही है कि इससे रोगों का निवारण हो सकता है, लेकिन ayurvedic ilaj के कुछ विशेष फायदे भी होते हैं, जैसे कि आयुर्वेद से लोगों को ये जानने में मदद मिलती है कि किस प्रकार का भोजन, रंग, सुगंध, आवाज़ और स्पर्श उनके शरीर और मन में संतुलन और सामंजस्य की स्थिति पैदा करता है। जब शरीर और मन सामंजस्य में होते हैं तो शरीर की सामान्य अवस्था बहाल होती है और ये स्वस्थ हो जाता है। साथ ही साथ आयुर्वेदिक चिकित्सा का मुख्य लाभ ये भी है कि इनमें कोई हानिकारक तत्व नहीं होते हैं और इनका उपयोग करना काफ़ी सुरक्षित होता है। और आयुर्वेद हजारों वर्षों से एक भरोसेमंद और प्रामाणिक उपचार बना हुआ है और इसीलिए अन्य उपलब्ध चिकित्सा विकल्पों की तुलना में आयुर्वेद के पास रोगों के इलाज का सबसे अधिक अनुभव है और ये भी इसका एक बहुत बड़ा लाभ है। और अब हम दोस्तों जानेंगे ayurvedic ilaj ke prakar के बारे में। तो दोस्तों आयुर्वेद अब सबसे अधिक मान्यता प्राप्त उपचार में से एक है। पूरी दुनिया में इस वैकल्पिक चिकित्सा पद्धति का व्यापक रूप से अभ्यास किया जा रहा है। आयुर्वेद की कुछ प्रचलित तकनीक ध्यान, योग, जप, प्राणायाम, पंचकर्म और जड़ी बूटियां हैं और ये व्यक्ति के संपूर्ण स्वास्थ्य को बढ़ावा देती है। चाहे आप आयुर्वेद के किसी भी चिकित्सा विशेषज्ञ के पास जाएं, वे निवारक और उपचारात्मक दोनों प्रकार के दृष्टिकोण अपनाते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात की जाए निवारक उपचार की, तो ये दृष्टिकोण व्यक्ति को स्वस्थ और दीर्घायु बनाए रखने का प्रयास करता है। निवारक चिकित्सा प्रत्येक व्यक्ति की प्रकृति को परिभाषित करके दैनिक तथा मौसमी आधार पर नियम निर्धारित करती है और इस तरह ये व्यक्ति के तीनों दोषों के संतुलन को समर्थन देने और उनको संतुलन में रखने पर जोर देती है। ये नियम आहार और व्यायाम से लेकर हर्बल थेरेपी, मालिश, ध्यान, सामाजिक व्यवहार और सकारात्मक संबंधों तक सभी क्षेत्रों पर आधारित होते हैं। उसके बाद दोस्तों बात की जाए उपचारात्मक इलाज की, तो ये उपचार व्यक्ति को कोई बीमारी हो चुकी हो तो उसको ठीक करने की कोशिश करते हैं। कुछ ऐसे तरीके हैं जिनमें से एक या एक से अधिक का उपयोग करके ऐसा किया जा सकता है। जैसे कि बात की जाए आंतरिक उपाय की, जिसमें कि शोधन यानी कि डिटॉक्सिफिकेशन और शमन यानी कि दर्द निवारक उपचार के माध्यम से जीवन की गुणवत्ता में सुधार के लिए उपयोग किए जाने वाले तरीके शामिल हैं। बाहरी उपाय की बात करें तो स्नेहन यानी कि तेल से उपचार, स्वेदन यानी कि हर्बल भाप का उपयोग करके भाप चिकित्सा और हर्बल पेस्ट का उपयोग करना वगैरह। साथ ही साथ सर्जिकल तरीके, इनमें टिश्यूज़, अंगों और किसी भी हानिकारक शारीरिक वृद्धि को हटाना शामिल है। मानसिक और आध्यात्मिक उपचार जिसे कि दिव्य चिकित्सा कहा जाता है वो भी शामिल है। हर्बल उपाय जिसमें कि रस शास्त्र शामिल है। दोस्तों रस शास्त्र का मतलब होता है विभिन्न हर्बल और सूक्ष्म मात्रा में धातु के मिश्रण का उपयोग करना। दोस्तों आयुर्वेद में पंचकर्म सबसे महत्वपूर्ण उपचार प्रक्रिया होती है और ये आयुर्वेद की एक शोधन प्रक्रिया है जिसमें शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने और शरीर के त्रिदोषों में संतुलन की स्थिति को प्राप्त करने के लिए पांच क्रियाएं या तकनीक अपनाई जाती है। पंचकर्म एक बहुत ही प्रभावी उपचार विधि है। हालांकि ये विधि केवल स्वस्थ बलवान लोगों में ही की जाती है और बहुत बीमारियां कमज़ोर लोगों के लिए ये उचित नहीं है। पंचकर्म मानसिक कार्यों, पाचन प्रक्रिया और उत्तक चैनलों की बहाली और उपचार को बढ़ावा देता है।
तो दोस्तों, आज की इस video में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारी चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thanks for your time.